जो हमारे प्रुवार वे साथ की भून किया थेद गया, अंध्रेद में गया, गुला कर्म का बुगाना की जा होता है उत्तरप्रदेश के मवजले के गैंक्स्टर मुक्तार अंसारी की बांदा जेल में हौट अटेक आने से हुई मौत के बाद मुक्तार अंसारी की मौत पर अजे प्रकाश सिंग के भाई हरेंद सिंग ने का बयान सामने आया है मुकतार अंसारी को कानून ने सजा दी थी आज इश्वर ने भी सजा दे दिया हरेंड सिंग ने कहा कि मुकतार अंसारी को इश्वर ने सजा दे दी है हाला कि अभी उसकी मौत हुई है लेकिन उसके गैंके और लोग भी है अभी अपरात खत्म नहीं हुआ है उसका भाय अफजल अंसारी अभी जिन्दा है हरेंड सिंग ने बताया कि हमारे भाई के साथ ठेकेदारी के रंजिश को लेकर 29 अगस्त 2009 को गाजी पुर्ट तिरहा के पास निर्मम हत्या कर दी गई थी उनके साथ राजेश राए को भी गोली लगी थी ड्राइवर संदीप साफ को गोली लगी थी दो महीने बाद राजेश राए की भी मौत हो गई वो इतना दुर्दान तपरादी है उसमें चश्मदीद गवाह राम सिंग मौर्य थे जो हम लोगों का काम देखते थे लेकिन वो गवाही न दे पाए इसके लिए उन्होंने 19 मार्च 2010 को उनकी भी हत्या कर दी उनके साथ सुरक्षा में लगे सतीश सिंग को भी गोली से भुन दिया था हमारे भाई के साथ शेकडारी की रंगिस को लेके 29 अगर्स 2009 को नहीं गाजी को तिराय ब्यपास उनकी लिए इमाम हट्या कर दीए इनके साथ राजे स्रायक को भी गोली लगी ती डाइवर सब्धिर साह को भी गोली लगी ती दो महिनाबाद राजे साह दी मर ले और इतना दुर्जांत अप्रादी हैं उसमें वादी मुकद्मा तो हम थे ही कश्मदीर गवा राम सिंग मौर्या थे जो भाई साब का हम उनका काम देते करते थे गवाही न देने पाए इसके लिए इससे इसके लिए उन्होंने 19 मार्श 2010 को उनकी विरत्या करें इनके साथ और अच् मुकतार अंसारी जुर्म की दुनिया का वो बादशा था जो लंबे समय तक जेल में तो रहा लेकिन किसी भी जेल की सलाखे उसके रुद्बे को कम नहीं कर सकी वो जेल के अंदर से ही अपनी गैन को चलाता रहा और लोगों को दराने धमकाने और हत्या करने जैसे काम करता कि इसका वीडियो क्लिप आवाज का वाईस का वीडियो क्लिप सासंद वारा जारी कि अहां घटना हो रही है और अभैसिंग से यह बात कर रहा है यह वीडियो क्लिप सामने आई थी सारे लोग जानके तो वो जेल में बैठे बैठे और इसी की भी अप्ट्या करा सकते है लोकल 18 मौसे सुशील सिंग की रिपोर्ट